आपको पता है STAR SPORTS ने कितने पैसे अर्न करे इंडिया इंग्लैंड सीरीज से? 500 करोड़ रुपए। STAR SPORTS ने 500 करोड़ रुपए अर्न करे इंडिया इंग्लैंड सीरीज से। क्यों? उसने ब्रॉडकास्टिंग राइट्स लिए हुए हैं, वो लाइव स्ट्रीमिंग करता है मैच की, तो उसके पास काफ़ी सारे स्पॉन्सर्स आते हैं। उस सीरीज को स्पॉन्सर करने के लिए काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी सारे बिजनेसेस आते हैं, काफ़ी सारे एडवर्टीजमेंट आते हैं। तो सिर्फ एक सीरीज से 500 करोड़ रुपए कमा रहा है। इसीलिए मैं कह रहा था कि आराम से 20,000 करोड़ रुपए कमा सकता है STAR SPORTS 5 सालों के अंदर। बीसीसीआई बेसिकली नीलामी कराता है कि कौन ब्रॉडकास्ट करना चाहता है, आओ सारे मिलकर उसमें बोली लगाते हैं। STAR SPORTS ने बोली लगाई, अमेजॉन प्राइम ने बोली लगाई, फेसबुक ने बोली लगाई, सोनी ने बोली लगाई। भारत में अराउंड 60 करोड़ लोग हैं जो Cricket देखते हैं, तो इतना बड़ा मार्केट है, उसके साथ अगर वो अपना नाम जोड़ देंगे तो उनकी रीच तो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी ना। अदरवाइज तो इतने कस्टमर गेन ही नहीं कर पाएंगे। अगर वो Cricket के साथ अपना नाम जोड़ देंगे, IPL के साथ अपना नाम जोड़ देंगे, IPL दुनिया की सबसे रिचेस्ट लीग है, तो अगर वो उसके साथ अपना नाम जोड़ देते तो उनकी मार्केट रीच बढ़ती है, उनको यूजर्स मिलते हैं और उनका रेवेन्यू बढ़ता है। दोस्तों, मेरा नाम Rajat Gupta और आज हम बात करेंगे बीसीसीआई के बारे में। क्या आप जानते हैं बीसीसीआई को गेम को चलाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ते हैं? उनको स्टाफ की सैलरी देनी है, प्लेयर की सैलरी देनी है, प्लेयर के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट करा है उसकी फीस देनी है, ग्राउंड मेंटेनेंस पर खर्चा करना है, ग्राउंड्स को अपग्रेड कराना है, स्पोर्ट्स एसोसिएशंस को फीस देनी है। इन सब में करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। आप जानते हैं बीसीसीआई ने प्लेयर्स को 4 कैटेगरी में बांटा हुआ है। कैटेगरी ए प्लस, जिसमें विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसे प्लेयर आते हैं, इनके साथ 7 करोड़ रुपए पर एनम का कॉन्ट्रैक्ट है। दूसरी कैटेगरी है ए, जिसके अंदर अश्विन जडेजा जैसे प्लेयर आते हैं, जिसके लिए बीसीसीआई ने 5 करोड़ रुपए पर एनम का कॉन्ट्रैक्ट करा हुआ है हर प्लेयर के साथ। तीसरी कैटेगरी है बी, जिसमें हार्दिक पांड्या, मयंक अग्रवाल, युजवेंद्र चहल जैसे प्लेयर आते हैं, जिसके साथ 3 करोड़ रुपए पर एनम का कॉन्ट्रैक्ट है। और चौथी कैटेगरी है सी, जिसमें प्लेयर्स के साथ 1 करोड़ रुपए पर एनम का कॉन्ट्रैक्ट है। साथ ही साथ इनको मैच फीस भी देती है बीसीसीआई। हर टेस्ट मैच खेलने के लिए हर प्लेयर को 15 लाख रुपए मिलते हैं। हर वनडे खेलने के लिए हर प्लेयर को 6 लाख रुपए मिलते हैं। हर टी ट्वेंटी खेलने के लिए 3 लाख रुपए मिलते हैं। तो इन सब में करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। इसके साथ जहां पर मैचेस होते हैं वो बीसीसीआई के स्टेडियम नहीं है, वो अलग-अलग स्पोर्ट्स एसोसिएशंस के स्टेडियम है, जैसे Himachal Pradesh sports association, Madhya Pradesh sports association, फलाना फलाना। इन सबको भी हर मैच खेलने के लिए 50,000, 1 लाख, 2 लाख ऐसी फीस देनी पड़ती है बीसीसीआई को। ये वेरी करता है ग्राउंड के ऊपर और ऑडियंस के ऊपर। तो अब बात यह है कि इतने सारा खर्चा करने के लिए बीसीसीआई आखिर पैसे कहाँ से कमाती है? तो बीसीसीआई का रेवेन्यू मॉडल क्या है? बीसीसीआई बेसिकली 3 सोर्सेज से रेवेन्यू अर्न करता है। First media rights, second sponsorship and third one है टिकट सेल। इसमें सबसे मेजर जो है वो है मीडिया राइट्स, जो अराउंड 75% ऑफ बीसीसीआई रेवेन्यू को कवर करता है। सेकंड वन स्पॉन्सरशिप, इसके अंदर भी बाइफर्केशन है, 2-3 बाइफर्केशन है, जिसमें official team sponsor, kit sponsor, title sponsor. तो बेसिकली टोटल स्पॉन्सरशिप जो है 18% ऑफ बीसीसीआई रेवेन्यू कवर करती है। थर्ड वन है टिकट सेल, जो कि अराउंड रिमेनिंग 7% ऑफ बीसीसीआई रेवेन्यू कवर करती है। बात करते हैं मीडिया राइट्स की। भाई इसको समझाने के लिए मैं आपको IPL का एग्जांपल देना चाहता हूँ।
आप सब जानते हैं 2018 तक IPL सेट मैक्स पर आता था। इसका मतलब उस टाइम IPL को ब्रॉडकास्ट करने के जो राइट्स थे वो सोनी के पास थे। 2008 से 2018 10 सालों के लिए उसने कॉन्ट्रैक्ट कर रहा था बीसीसीआई से, जो कि था बयासी सौ करोड़ रुपए का। पर अब आप देखते हैं कि IPL STAR SPORTS पर आता है। ये क्यों है भाई? जब 2018 के बाद कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ था सोनी का, उसके बाद वापस से नीलामी हुई। अब यहाँ पर पूरा खेल नीलामी का होता है। बीसीसीआई बेसिकली नीलामी कराता है कि कौन ब्रॉडकास्ट करना चाहता है, आओ सारे मिलकर उसमें बोली लगाते हैं। STAR SPORTS ने बोली लगाई, अमेजॉन प्राइम ने बोली लगाई, फेसबुक ने बोली लगाई, सोनी ने बोली लगाई, वगैरह वगैरह काफी सारे ब्रॉडकास्टर्स होते हैं। तो अब जो ब्रॉडकास्टिंग राइट है वो 2018 से 2022 तक का STAR SPORTS के पास है। तो अब गेस करोगे कितने रुपए दिए होंगे STAR SPORTS ने बीसीसीआई को ब्रॉडकास्ट करने के लिए सिर्फ IPL? कम ऑन गैस, 1000 करोड़, 2000 करोड़, 3000 करोड़, 10000 करोड़? जी नहीं, सोलह हजार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए 5 सालों के लिए। इसका मतलब 5 साल में अराउंड 300 मैच होंगे, तो हर मैच के लिए साढ़े चौवन करोड़ रुपए STAR SPORTS दे रहा है बीसीसीआई को ब्रॉडकास्ट करने के लिए। आप सोच रहे होंगे भाई इतना पैसा क्यों खर्च कर रहा है STAR SPORTS, आखिर STAR SPORTS को इससे क्या बेनिफिट है? अब STAR SPORTS भाई क्या करता है, सबसे पहली बात तो इसने ग्लोबल राइट्स परचेज कर ली। इसका मतलब दुनिया के किसी भी कोने में ये ब्रॉडकास्ट कर सकता है। साथ ही साथ डिजिटल प्लेटफॉर्म पे भी ये ब्रॉडकास्ट कर सकता है। इसका मतलब हॉटस्टार और डिज्नी जो कि STAR SPORTS के ही प्लेटफॉर्म है, उसके ऊपर भी ये IPL को ब्रॉडकास्ट कर सकता है। अब STAR SPORTS आखिर कैसे अर्न करता है? सोलह हजार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए खर्च करके STAR SPORTS बीस हजार करोड़ रुपए कमा रहा है। ये कैसे? STAR SPORTS बेसिकली कहाँ से कमाएगा? आप देखते होंगे हॉटस्टार और डिज्नी पर जब आप IPL देखते हैं ऑनलाइन, तो आपको उसके लिए पहले स्पॉन्सरशिप लेनी पड़ती है उसकी। तो इसका मतलब तो इसका मतलब STAR SPORTS का जो फर्स्ट सोर्स ऑफ रेवेन्यू है वो है स्पॉन्सरशिप, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसकी स्पॉन्सरशिप। दूसरी तरफ क्योंकि मीडिया राइट्स ग्लोबली हैं STAR SPORTS के पास, तो जिन कंट्रीज में STAR SPORTS की प्रेजेंस नहीं है उन कंट्रीज में ये मीडिया राइट्स सोल्व कर देते हैं, क्योंकि IPL की तो लोकप्रियता इतनी ज़्यादा है कि हर कंट्री में उसका काफ़ी ज़्यादा चलन है। तो हर कंट्री की जो भी ऑडियंस है वो देखना चाहती है IPL, उसका इंटरेस्ट है IPL के अंदर, तो वहाँ पर IPL बहुत ही देखा जाता है। IPL की पूरे विश्व में इतनी लोकप्रियता है, तो इसलिए STAR SPORTS उन कंट्रीज में जहाँ पर इसकी प्रेजेंस नहीं है वहाँ पर ये राइट्स सोल्व कर देता है महँगे दामों में। तो ये दूसरा सोर्स ऑफ रेवेन्यू है। थर्ड वन, STAR SPORTS इतने सारे एड्स कराता है। आप जानते हैं ड्रीम इलेवन ने डेढ़ सौ करोड़ रुपए दिए हैं STAR SPORTS को, जो आपने देखा होगा IPL के टाइम, 2020 IPL के टाइम आपने देखा होगा एक ऐड चलता था, यहाँ सब सेम है ye apna game hai. सिर्फ एक एडवर्टीजमेंट को ब्रॉडकास्ट करने के लिए उसने डेढ़ सौ करोड़ रुपए STAR SPORTS को दिए।
साथ के साथ काफ़ी सारी company e commerce F M C G I T manufacturing काफ़ी सारी कंपनी जो अपने एडवर्टीजमेंट देती है IPL के लिए। तो वहाँ से STAR SPORTS की काफ़ी करोड़ों की अर्निंग होती है। तो STAR SPORTS आराम से सोलह हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ खर्च करके बीस हज़ार करोड़ की कमाई कर सकता है। अच्छा ये तो मैंने सिर्फ़ IPL के ब्रॉडकास्टिंग की बात करी। अगर मैं इंटरनेशनल मैचेस की बात करूँ, यानी कि इंडिया के अंदर जो भी मैच खेले जाएँगे इंडिया के, उसके लिए अलग से ब्रॉडकास्टिंग राइट्स STAR SPORTS ने खरीदे हुए हैं, जो कि इकसठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए के हैं। मतलब STAR SPORTS ने साढ़े इकसठ सौ करोड़ रुपए दिए हैं बीसीसीआई को कि वो इंडिया के जितने भी मैचेस होंगे, इंटरनेशनल मैचेस और डोमेस्टिक मैचेस इंडिया में जो भी खेले जाएँगे, उसको ब्रॉडकास्ट करने के लिए वो इकसठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए दे रहा है पाँच सालों के लिए 2018 से 2023 तक। बात करते हैं दूसरी सोर्स ऑफ़ रेवेन्यू की बीसीसीआई का, जो कि है स्पॉन्सरशिप। इसमें बेसिकली तीन तरह की स्पॉन्सरशिप कवर है, title sponsorship, official team sponsorship और किट स्पॉन्सरशिप। टाइटल स्पॉन्सरशिप मतलब आपने देखा होगा Paytm test series, Paytm T twenty series, अभी इंडिया इंग्लैंड की जो सीरीज़ होने वाली है वो भी Paytm India England T Paytm India England series. IPL के साथ आपने देखा होगा नाम पहले होता था डीएलएफ IPL, फिर उसके बाद चेंज हुआ वीवो IPL, अभी जो चल रहा है ड्रीम इलेवन IPL. इसका मतलब इन लोगों ने क्या करा, टाइटल स्पॉन्सरशिप खरीद ली कि भाई IPL के नाम से पहले मेरा नाम आ जाए, DLF IPL, Dream Eleven IPL. India England series से पहले मेरा नाम आ जाए पेटीएम। पेटीएम ने आपको पता है पाँच सालों के लिए 370 करोड़ रुपए दिए बीसीसीआई को कि पाँच सालों में इंडिया की जितनी भी सीरीज खेली जाएँगी उसके आगे पेटीएम का नाम लगेगा। IPL की अगर मैं बात करूं, पहले IPL की जो टाइटल स्पॉन्सरशिप थी वो डीएलएफ के पास थी, उसके बाद ये वीवो ने खरीद ली, पर क्योंकि इंडिया चाइना की कुछ टेंशन थी उसकी वजह से वीवो को हटा के अब ड्रीम इलेवन ने उसको खरीद लिया है। ड्रीम इलेवन ने 222 करोड़ रुपए दिए एक साल के बीसीसीआई को टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए। अब आप सोच रहे होंगे भाई ये इतने इतने करोड़ रुपए क्यों खर्च कर रहे हैं, इनको क्या बेनिफिट है? इससे इनकी रीच बढ़ती है। मतलब कि ये छोटी छोटी कंपनीज है, मान लीजिए कोई स्टार्टअप है, ड्रीम इलेवन का इतना बड़ा नाम नहीं था 2016 की मैं बात करूँ तो उसके अराउंड 20 लाख के अराउंड यूजर्स थे सिर्फ, और आज की डेट में अगर मैं बात करूँ तो 9 करोड़ के अराउंड उसके यूजर्स हैं। तो ये कैसे नज़रों में आता है लोगों के? IPL के साथ उसका नाम जुड़ गया ड्रीम इलेवन IPL, इससे उसकी विजिबिलिटी बढ़ी। बीसीसीआई क्या कहता है, तुम मुझे फीस दो मैं तुम्हें यूजर्स दूंगा, तुम मुझे फीस दो मैं तुम्हें विजिबिलिटी दूंगा। तो इस तरह का खेल चलता है। सेकंड वन है ऑफिशियल टीम स्पॉन्सरशिप। आपने देखा होगा कि आज से अराउंड 10 साल पहले इंडिया की जर्सी पर सहारा का नाम होता था, उसके बाद वो चेंज हो गया, स्टार का नाम आ गया। उसके बाद अभी जो चल रहा है वो बायजूस है, यानी कि बायजूस ने इंडियन टीम की ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप ली हुई है। अब इससे फिर बायजू को क्या फ़ायदा, उसकी भी मार्केट रीच बढ़ रही है, उसको पोटेंशियल कस्टमर्स मिल रहे हैं, उसको यूजर्स मिल रहे हैं। तो।
वो मार्केट शेयर गेन करने में उसको ईजीनेस होती है। इस पर्पज से वो स्पॉन्सरशिप खरीदते हैं। और वो Cricket स्पॉन्सरशिप में इतना ध्यान क्यों देते हैं? क्योंकि भारत में अराउंड साठ करोड़ लोग हैं जो Cricket देखते हैं, तो इतना बड़ा मार्केट है, उसके साथ अगर वो अपना नाम जोड़ देंगे तो उनकी रीच तो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी ना। अदरवाइज तो इतने कस्टमर गेन ही नहीं कर पाएंगे। अगर वो Cricket के साथ अपना नाम जोड़ देंगे, IPL के साथ अपना नाम जोड़ देंगे, IPL दुनिया की सबसे अमीर लीग है, IPL दुनिया की सबसे रिचेस्ट लीग है, तो अगर वो उसके साथ अपना नाम जोड़ देते तो उनकी मार्केट रीच बढ़ती है, उनको यूजर्स मिलते हैं और उनका रेवेन्यू बढ़ता है। तो मैं बात कर रहा था इंडियन जर्सी के ऊपर, अब बायजू का नाम आता है, तो इसको बोलते हैं ऑफिशियल टीम स्पॉन्सरशिप। थर्ड है ऑफिशियल किट स्पॉन्सरशिप। आपने देखा होगा कि पहले इंडियन जर्सी के ऊपर यहाँ पर नाइक का लोगो आता था, अभी जो लोगो आता है वो एमपीएल का आता है, मोबाइल प्रीमियर लीग। वो भी एक स्टार्टअप ही है, वो भी अपना मार्केट वाइड करने के लिए, कस्टमर तक पहुंचने के लिए उसने किट स्पॉन्सरशिप खरीदी हुई है। इस तरह से लोग डिफरेंट डिफरेंट तरह से स्पॉन्सरशिप खरीदते हैं ताकि वो अपने मार्केट में रीच पैदा कर सके, अपने कस्टमर तक पहुंच सके, अपने यूजर्स तक पहुंच सके। लास्ट वन जो है रेवेन्यू स्ट्रीम बीसीसीआई की, टिकट सेल, जो कि अराउंड सेवन परसेंट ऑफ बीसीसीआई के टोटल रेवेन्यूज को कवर करता है। तो टिकट सेल से उसके पास इतना खासा रेवेन्यू जनरेट नहीं होता जितना उसको पास, जितना उसके पास बाकी दो रेवेन्यू स्ट्रीम से जनरेट होता है। तो फ्रेंड्स ये थे बेसिकली जो how BCCI earns. आपको पता है STAR SPORTS ने कितने पैसे अर्न करे इंडिया इंग्लैंड series से? पाँच सौ करोड़ रुपए। STAR SPORTS ने पाँच सौ करोड़ रुपए अर्न करे इंडिया इंग्लैंड series से। क्यों? उसने ब्रॉडकास्टिंग राइट्स लिए हुए हैं, वो लाइव स्ट्रीमिंग करता है मैच की, तो उसके पास काफ़ी सारे स्पॉन्सर्स आते हैं। उस सीरीज को स्पॉन्सर करने के लिए काफ़ी सारे लोग आते हैं, काफ़ी सारे बिजनेसेस आते हैं, काफ़ी सारे एडवर्टीजमेंट आते हैं। तो सिर्फ एक सीरीज से पाँच सौ करोड़ रुपए कमा रहा है। इसीलिए मैं कह रहा था कि आराम से बीस हज़ार करोड़ रुपए कमा सकता है STAR SPORTS पाँच सालों के अंदर। तो इस तरह से Business होता है बीसीसीआई का।